नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, अभी बहुत से आर्टिकल आ रहे हैं और एक डिफेंस न्यूज़ डॉट कॉम पे भी लिखा गया है कि हमारी जो अस्त्रा एम के वन मिसाइल है, इसकी Range 110 किलोमीटर नहीं 60 किलोमीटर ही है। क्या ये सच है? आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों डिफेंस न्यूज़ डॉट कॉम पे एक अननेम्ड एयरफोर्स ऑफिशियल के द्वारा ये कहा गया है कि अस्त्रा एम के वन केवल 60 किलोमीटर की दूरी ही तय कर सकती है और ये साथ ही लिखा गया है कि ये बहुत ही भारी भी है और कम से कम इसके वेट को 50 किलोग्राम कम करने की ज़रूरत है, फिर ये इससे ज़्यादा Range हासिल कर सकती है। और आपको बता दें कि इस मिसाइल को बनाने का काम भारत डायनामिक लिमिटेड कर रही है, जो दोस्तों लोकली इसको सप्लाई कर रही है और डीआरडीओ ने इसके लिए टेक्नोलॉजी दी है और डिफेंस मिनिस्ट्री ने कॉन्ट्रैक्ट भारत डायनामिक लिमिटेड से ही किया है। और जहां तक दोस्तों इस मिसाइल के वेट की बात है तो कुछ जगहों पर इसका वेट 154 किलोग्राम बताया जाता है, जबकि दोस्तों कुछ जगहों पर इसका वेट 160 किलोग्राम बताया जाता है। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि 50 किलोग्राम इसका वेट कम करने की ज़रूरत है, जिससे दोस्तों इसका वेट 100 से 110 किलोग्राम रह जाता है। लेकिन दोस्तों ये दावा पूरी तरह से झूठा है, क्योंकि अगर हम किसी भी beyond visual range air to air missile जो अभी प्रोडक्शन के अंदर है या किसी कंट्रीज के साथ में है, उनके अगर वेट की बात करें तो कोई भी 110 किलोग्राम से कम नहीं है। अगर हम बात करें अस्त्रा एम के वन की तो इसका वेट लगभग 150 से 160 किलोग्राम तक है। अगर हम American A I M one twenty C five missile की बात करें तो ये लगभग 150 किलोग्राम के करीब है। आर सेवेंटी सेवन जो रशियन मिसाइल है जिसे हम इस्तेमाल भी करते आ रहे हैं, इसका वेट 175 किलोग्राम है। वहीं चाइना की पी एल ट्वेल्व जिसके बारे में वेट के लिए कहा जाता है कि 180 किलोग्राम तक इसका वेट है। तो ये सारी मिसाइल्स लगभग अस्त्रा एम के वन के मिसाइल से वेट से ज़्यादा है। तो ऐसे में दोस्तों अस्त्रा मिसाइल भी इस वेट के अंदर उतनी दूरी तय कर सकती है जितनी ये बाकी मिसाइल। और साथ ही दोस्तों आप जानते हैं कि अस्त्रा एम के वन मिसाइल के सफल होने से अब हमें फ़ौरन से किसी भी तरह की missile specially beyond visual air to air missile की कैटेगरी के अंदर खरीदने की ज़रूरत नहीं रह गई है। तो ऐसे में ये प्रोपेगेंडा आर्टिकल चलते रहते हैं और इन पर हमें ज़्यादा ध्यान नहीं देना चाहिए। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, डीआरडीओ ने जब सुखोई थर्टी एम के आई के साथ में अस्त्रा एम के वन मिसाइल का परीक्षण किया था तो उस समय एक बंशी जो कि एक टारगेट ड्रोन है उसे हिट किया गया था और 87 किलोमीटर की Range के अंदर उसे डायरेक्टली हिट किया गया था और ये हमारी बड़ी अचीवमेंट थी। ऐसे में अगर 87 किलोमीटर तक उस टारगेट को डिस्ट्रॉय किया गया था तो इसकी Range 60 किलोमीटर हो ही नहीं सकती। ये केवल प्रोपेगेंडा किया जा रहा है इस मिसाइल की सफलता को विफल करने के लिए। ऐसे में अब इस मिसाइल की Range 110 किलोमीटर ही है और साथ ही जो अस्त्रा एम के टू होगी उसकी Range 160 किलोमीटर तक होगी। धन्यवाद, जय हिंद।